जुड़े हुए सभी मित्रों को एक बार पुनः सभी को नमस्कार Lokesh sir अनंत शिक्षा केंद्र में। और आज की क्लास का जो टॉपिक हम यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे वक्रों के मध्य का क्षेत्रफल, mean area under curve. Okay, तो यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं एरिया अंडर कर्व और कुछ आए हुए क्वेश्चन जो हैं एरिया अंडर कर्व के आपके समक्ष लेकर के यहाँ पर आए हुए हैं। तो आइए मित्रों, मिलकर के इन प्रश्नों को हम हल करते हैं। चलिए, पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है area bounded by the curve y equal to root x. Area bounded by the curve है y equal to root x and x equal to two y plus three और x equal to two y plus three, ये अपने पास एरिया है in the first quadrant and x axis. कहाँ निकालना है इसका area? In first quadrant and x axis. तो एक्स एक्सिस के बीच का हमको एरिया निकालना। देखिए यहाँ पे क्या है, y equal to root x है, y equal to root x को वर्क कर दीजिए, मतलब y square equal to x, मतलब ये x की तरफ खुलने वाला परवलय है। और एक लाइन आपके पास क्या जा रही है, एक लाइन आपके पास जा रही है x equal to two y plus three. यदि इस लाइन में हम देखें x equal to two y plus three में अगर हम x का मान जीरो करते हैं तो कितना आ जाएगा, टू वाई बराबर माइनस थ्री। ओके, तो x का मान जीरो करने पर हमारे पास कितना आ जाएगा, टू वाई बराबर माइनस थ्री और y बराबर माइनस थ्री बाई टू। मतलब ये जो लाइन है minus three by two, zero comma minus three by two से नीचे जा रही है और ऊपर यदि y का मान जीरो कर दिया जाए तो x इक्वल टू थ्री, मतलब कुछ इस तरीके से यहाँ पर x equal to three comma zero से जा रही है। ओके, आपको जो है एरिया निकालना है, कहाँ तक का आपको इसके बीच का एरिया निकालना है, ठीक है ना। तो आपको इसके बीच का प्रथम चतुर्थांश का एरिया चाहिए है। तो इसका एरिया हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर ये जो लाइन कट रही है, सबसे पहले इसके कटान बिंदु निकाल लीजिए। तो यहाँ पर कटान बिंदु निकालने के लिए, क्योंकि x का बिंदु हमें चाहिए है, तो हम क्या करेंगे, y की जगह y की जगह यहाँ पर हम x का मान y square equal to x है, तो हम इसको हल कर देते हैं। ओके, x के पदों में इसको हम हल कर देते हैं। तो चलिए यहाँ से y का मान कितना हो जाएगा, x minus three upon two. तो समीकरण दो में रख दीजिए, ये समीकरण एक है। यहाँ से देखिए y का मान कितना आएगा, x minus three upon two. तो y square equal to x है, तो x minus three upon two का whole square equal to x हो जाएगा। ये हो जाएगा x square minus six x plus का फोर प्लस का nine equal to कितना हो गया ये भाई साहब, चार एक्स, तो एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स और प्लस का नाइन इक्वल टू जीरो, तो x square minus nine x minus का नाइन माइनस का एक्स और प्लस का nine equal to zero, x common लेने पर एक्स माइनस नाइन और माइनस वन कॉमन लेने पर x minus nine equal to zero, तो एक्स इक्वल टू वन और एक्स इक्वल टू नाइन। मतलब ये जो लाइन है इस कर्व को कट कर रही है, यहाँ पर हमारे पास एक x इक्वल टू वन पे कट कर रही है और एक x इक्वल टू नाइन पे कट कर रही है। ये दो परिस्थितियाँ हमारे सामने बन रही हैं। ओके, तो एक मिनट ये ज़रा चेक करिए, क्योंकि ग्राफ से यहाँ पर x इक्वल टू वन पर कट करते हुई परिस्थिति तो दिखाई नहीं दे रही है, तो ऐसा लग रहा है कि थोड़ा यहाँ पर कहीं पर मिस्टेक हुई है। तो एक बार चेक कर लेता हूँ मैं। X square minus ten x plus nine equal to zero है, x square minus nine x तो एक्स माइनस नाइन हो गया है और x इक्वल टू वन हो गया है। मतलब एक जो कट पॉइंट इसका पड़ रहा है x इक्वल टू वन पे भी पड़ रहा है और दूसरा x इक्वल टू नाइन पे भी पड़ रहा है। X square minus ten x plus nine equal to zero. हम्म, तो अब ये बताइए आप लोग कि यहाँ पे x इक्वल टू वन तो कहीं पर मेरे को ग्राफ के साथ कट पॉइंट दिखाई नहीं दे रहा है, क्या x इक्वल टू वन दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है? चलिए पुट कर लेते हैं तो पता चल जाएगा। x इक्वल टू वन यदि पुट करता हूँ तो one minus three upon two, हाँ देखिए यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, मतलब कहीं ना कहीं अपन से मिस्टेक हो रही है। एक मिनट फिर से चला चेक करिए कहाँ पे कहीं पे गलती हो रही है। x minus three upon two equal to आया है x square minus six x तीन का हो जाएगा दो, छः एक सौ नाइन इक्वल टू दो का स्क्वायर चार एक्स ही हो गया, और छः और चार माइनस का दस एक्स और प्लस का नाइन बराबर जीरो, और x square minus nine x minus x plus nine equal to zero है। तो एक्स माइनस नाइन और यहाँ माइनस वन कॉमन लेने पर, मित्रों आप बताइए थोड़ा सा, कहीं पर मिस्टेक ज़रूर हो रही है। मैंने आपसे कहा है कि ये क्लास जो है एक मार्गदर्शन टाइप की क्लास नहीं है, इसमें आपका भी सहयोग ज़रूरी है, क्योंकि देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो रही है कि x इक्वल टू नाइन पे x इक्वल टू यदि नाइन लिया जाए तो और तो x इक्वल टू नाइन एक पॉइंट आ रहा है, मगर ग्राफ से देखें हम तो y square equal to x जो है वो यहाँ से, ओ हो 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 देखिए देखिए क्या हुआ एक्चुअली, हम जो है दूसरा पार्ट बनाए नहीं है इसलिए ये पॉइंट है, हाँ यहाँ पे भी कट करेगा। चलिए तो खैर हमको इससे मतलब नहीं है दूसरे पार्ट से, हमको ऊपर वाले पार्ट का एरिया चाहिए था, तो गलत नहीं आ रहा है, x इक्वल टू वन भी आएगा, सही बात है। तो दो कट पॉइंट हमारे पास आ गए हैं, x इक्वल टू वन और x इक्वल टू नाइन। तो हमें किस चीज़ का एरिया चाहिए, क्योंकि हमें बोला है फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स एक्सिस का एरिया, तो हमें जो चाहिए है पूरा इस वाले एरिया का भाग चाहिए है। आइए इस वाले एरिया का भाग निकालते हैं। तो ये बिंदु क्या आ चुका है, नाइन।
तो इसको निकालने के दो तरीके हैं। एक, आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये जो परवलय है इसका एरिया निकाल लीजिए और उसमें से ये लाइन का एरिया माइनस कर दीजिए। तो इस लाइन का एरिया समझना तो बड़ा ही आसान है। इस लाइन का एरिया कितना आ जाएगा, देखिए एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई। तो एक बटे दो, देखिए यहाँ पर जो बिंदु है कितने से जा रही है लाइन, तीन से, तो आधार कितना तीन से लेके नौ हो जाएगा छः, और ऊंचाई निकालने के लिए आपको इसका वाई निर्देशांक निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर x की वैल्यू नाइन है तो y का निर्देशांक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो छः तीन, तो यहाँ पर आ गया कितना तीन, मतलब इसका एरिया कितना आ गया नौ। तो ये वाले पार्ट का एरिया कितना हो चुका है नौ। अब आपके पास क्या किसका एरिया चाहिए, परवलय का एरिया, और परवलय के एरिया में से आप इसको माइनस कर दीजिएगा। तो आइए हम परवलय का एरिया भी निकाल लेते हैं। तो परवलय का एरिया हमारे पास कितना आएगा, अंडर रूट एक्स, क्योंकि वाई स्क्वायर बराबर एक्स दिया गया है, तो वाई बराबर अंडर रूट एक्स, और एरिया निकालना है कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके नौ तक का, है ना। तो एरिया हमको निकालना है जीरो से लेकर के नौ तक का। तो भैया ये कितना हो जाएगा, ये होता है x की power one by two plus one by two, यानी x की पावर थ्री बाई टू, और पलटी मार के टू बाई थ्री नीचे, और इधर पे एरिया कितना आ गया जीरो से लेके नौ, और हमको टोटल एरिया जो आएगा उसमें से नौ माइनस भी करना है, क्यों, जो त्रिभुज आया था उसका एरिया था। तो चलिए इसको हल करते हैं, टू बाई थ्री, नाइन की पावर थ्री बाई टू मतलब नाइन रूट नाइन, और माइनस कितना जीरो, और माइनस कितना नाइन। तो देखिए टू बाई थ्री और नाइन रूट नाइन का मान कितना हो जाएगा, नाइन रूट नाइन का मान नौ तीन सत्ताईस और माइनस का नौ, तो यहाँ गया तीन से कितने बार हो गया नौ बार, नौ दो अठारह, ओके, और अठारह माइनस का नौ, तो ये कितना आ चुका अपने पास नाइन स्क्वायर यूनिट क्षेत्रफल है। मैं चेक कर लेता हूँ, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर है नाइन स्क्वायर यूनिट। तो बताइए सभी को क्लियर है, इसमें कोई डाउट वगैरह हो तो प्लीज़ बताइएगा। हम्म, तो यहाँ पर जो रेखा थी क्या थी, y बराबर रूट एक्स और x equal to two y plus three के बीच का जो क्षेत्रफल आया है वो नौ इकाई हमारा आ चुका है, इसमें कोई समस्या नहीं है। हम्म, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल जो आपके एग्जाम में आया हुआ है मित्रों वो ये है कि the area from the region bounded by the graph of the curve, graph of the curve f x equal to x square and g x equal to x cube. तो दो कर्व हैं आपके पास में, f x equal to x square और g x equal to x cube. आपको इसके बीच का क्षेत्रफल निकालना है, f x equal to x square और g x equal to x cube के बीच का क्षेत्रफल। और ऑप्शन आपको दिए गए हैं वन बाई टू, बी दिया गया है वन बाई थ्री, फिर वन बाई सिक्स और वन बाई ट्वेल्व। ये आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आपको क्षेत्रफल निकालना है। देखिए तो पहला कर्व है f x equal to x square, दूसरा है f x equal to x cube. तो आइए इसका ग्राफ बना लेते हैं। देखिए f x equal to x square जो होता है वो क्वाड्रेटिक पैराबोला है, थोड़ा इस तरीके से जाता है फैल करके।
और f x equal to x cube जो होता है वो विषम फलन होता है, तो उसका ग्राफ किस तरीके से जाता है, उसका जो ग्राफ हुआ करता है, <clears throat> पहले आप एक काम करिए कि पहले आप एक्स क्यूब का ग्राफ बना लीजिए, फिर आपको आसानी होगी इसको बनाने में। यदि आप इसको बना लिए हैं तो थोड़ा गड़बड़ हो जाएगी, इसलिए पहले एक्स क्यूब का ग्राफ बनाइए। तो एक्स क्यूब का ग्राफ जो हुआ करता है वो इस तरीके से आता है, ये थोड़ा फ्लो देख लीजिएगा, हाँ ये इस तरीके से ग्राफ जाता है y equal to x cube का, इस तरीके से, हम्म, जैसा टेन एक्स का थोड़ा सा फ्लो रहा करता है, निगेटिव के लिए निगेटिव और पॉजिटिव के लिए पॉजिटिव। ऊपर का फ्लो थोड़ा सुधार लीजिए, ये लीजिए, हाँ ठीक ठाक हो गया ये लगभग। और अब इसके बाद जो आपका ग्राफ है y equal to x square, ये देखिए ये जाएगा इस तरीके से, है ना। और यहाँ पे क्योंकि एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब का मान वन पर वन होता है तो ये वन पर एक दूसरे को कट भी करेंगे, तो इसलिए एक्स स्क्वायर का ग्राफ थोड़ा चौड़ा बनाइए, नहीं तो कट नहीं करेगा। ये सब चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है जब एरिया अंडर कर्व का ग्राफ आप बनाते हैं ना, तो ये सब चीज़ जो हुआ करती है ये क्या करनी पड़ती है, ध्यान रखनी पड़ती है आपको। हम्म, चलिए अभी भी कट नहीं किया है ये, तो उसको कट करवाना पड़ेगा हमको। ये लीजिए, अब फाइनली कट कर दिया ये। तो आपको जो है ये जो ग्राफ है देखिए यहाँ पर दोनों कट कर रहे हैं, ठीक ना, और आपको जो है ये वैल्यू निकालना है, ये एरिया इन दोनों के बीच का आपको निकालना है, ये एरिया इन दोनों के बीच का आपको निकालना है। अब देखिए जो ग्राफ आपके पास में है y equal to x cube जो होगा बहुत तेज़ी से भागेगा, y equal to x cube जो होगा वो बहुत तेज़ी से भागेगा। क्यों, देख लीजिए आप, क्योंकि x इक्वल टू थ्री पर जो y equal to x cube का वैल्यू कितना आएगा, आठ आएगा, और x इक्वल टू टू पर y equal to x square का वैल्यू कितना आएगा भाई साहब, चार आएगा। मतलब x क्यूब का जो ग्राफ होगा वो थोड़ा तेज़ी से उठेगा, ठीक है, और एक्स स्क्वायर का ग्राफ जो होगा वो थोड़ा धीमे से उठेगा। तो अब यहाँ पर ये पता लगाइए कि x क्यूब का ग्राफ कौन सा होना चाहिए और एक्स स्क्वायर का ग्राफ कौन सा होना चाहिए, x क्यूब का ग्राफ कौन सा होना चाहिए और एक्स स्क्वायर का ग्राफ जो है कौन सा होना चाहिए। तो देखिए ये जो ग्राफ आपके पास बन रहा है ये वाला ग्राफ, ठीक है ना, एक सेकंड कोई जुड़ना चाहता है। सर नमस्कार।
मैथ ट्रिक सर नमस्ते।
सर नमस्कार नमस्कार सर नमस्कार।
नमस्ते सर नमस्ते। तो देखिए सर क्वेश्चन चल रहा है हमको कि एक्स क्यूब और एक्स एक्स स्क्वायर के बीच का ग्राफ निकालना है। तो अब यहाँ पर ये देखिए कि एक्स क्यूब का जो फ्लो है वो एक्स क्यूब का ग्राफ जो है और एक्स स्क्वायर के ग्राफ के बीच का हमको एरिया निकालना है। तो हम यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं कि दोनों के बीच का हम एग्जैक्ट ग्राफ निकाल सकें कि कौन सा ग्राफ ऊपर जाएगा और कौन सा ग्राफ नीचे जाएगा। तो देखिए दोनों ग्राफ वन पे कट करेंगे और वन के बाद जो है, वन के बाद टू पर एक्स क्यूब का वैल्यू कितना है, एट है और एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या है, फोर है। मतलब जो आपका क्यूब वाला ग्राफ है वो आगे चला जाएगा, यो क्यूब वाला जो ग्राफ है वो आगे चला जाएगा और एक्स स्क्वायर वाला जो ग्राफ है वो इस तरीके से होते हुए यहाँ चला जाएगा। हाँ, बस ये चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ जिसमें थोड़ा वक्त लग रहा है। क्यूब का ग्राफ जो है बहुत तेज़ी से ऊपर उठ करके आगे चला जाएगा, ओके, और जो एक्स स्क्वायर का ग्राफ आपके पास में आ रहा है वो इस तरीके से वो उठ करके इधर की ओर चला जाएगा। अब इसमें थोड़ा सा ये है कि जगह नहीं बची है, तो देखिए आप ध्यान से कि यहाँ पर आगे किसका ग्राफ चल रहा है, एक्स क्यूब का, और पीछे किसका ग्राफ चल रहा है, y equal to x square का, और दोनों कट कहाँ पे करेंगे, दोनों कट करेंगे वन कॉमा वन पे। तो हमें क्या चाहिए, हमें इसके बीच का एरिया चाहिए है, हमें इसके बीच का क्या चाहिए है, एरिया चाहिए। तो हमें इसके बीच का एरिया चाहिए। अब बताइए हम एरिया कैसे निकालेंगे। देखो भाई यहाँ तक जो है एक्स क्यूब पीछे था और एक्स स्क्वायर आगे था, ठीक है ना। तो इधर जो है, इधर तक जो है एक्स के स्क्वायर आगे आया है और एक्स क्यूब जो था वो पीछे गया था। वन के बाद में एक्स क्यूब तेज हो गया है, वन के बाद में एक्स क्यूब जो है तेज हो गया है, मगर वन के पहले एक्स स्क्वायर आगे था और एक्स क्यूब पीछे था। बस बार बार हम इसीलिए इसको रिपीट कर रहे हैं, यही समझाने की कोशिश हो रही है कि वन के पहले जो है, ये देखो यहाँ तक जो है, इसके पहले जो है एक्स क्यूब आगे था, एक्स स्क्वायर आगे था, एक्स क्यूब पीछे था कटने के पहले। तो ये क्या है, y equal to x square, और ये क्या है, y equal to x cube. तो हमको तो ये क्षेत्र का चाहिए ना, तो क्या करेंगे हम, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स का क्यूब करेंगे। तो चलिए क्षेत्रफल निकालते हैं। तो क्षेत्रफल कहाँ से कहाँ चलेगा भाई साहब, क्षेत्रफल हमारा चलेगा जीरो से लेकर के वन, ठीक है ना। तो क्षेत्रफल हमारा क्या चलेगा, जीरो से लेकर के वन, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स का क्यूब, जीरो से लेकर के one x square minus x का क्यूब। चलिए आइए सॉल्व कर देते हैं। एक्स स्क्वायर का हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री और माइनस एक्स की पावर फोर अपॉन फोर, और लिमिट कितनी हो जाएगी जीरो से लेके वन, तो वन ही पुट करना है, तो one upon three minus one upon four. तो भाई साहब इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा four minus three upon twelve, यानी one by twelve square unit.
ठीक है ना। तो मेन कंसेप्ट इसमें यही पता करना पड़ता है और कि ये कहाँ से कहाँ पर जाएगा। तो बस एक बार मैं फिर से आपको रिकॉल कर देता हूँ कि हमारे पास अगर आपके पास दो कर्व हों, y equal to x square, y equal to x cube, तो देखिए एक्स स्क्वायर की वैल्यू एक के बाद, x की वैल्यू एक के बाद ले लीजिए दो, तो दो पर y इक्वल टू कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना होता है चार, और x की वैल्यू एक से बड़े के लिए ले लीजिए दो, तो दो का क्यूब कितना होता है एट, और एक पर दोनों बराबर होते हैं। तो इस बात को याद रखिएगा कि शुरुआत में आपका ये बड़ा हुआ करता है, परंतु जैसे x क्यूब आएगा तो x क्यूब इसको काट करके फिर आगे हो जाएगा। ओके, तो x इक्वल टू वन तक कौन बड़ा है, एक्स स्क्वायर। तो ये क्षेत्रफल निकालिएगा, थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिएगा। सो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट, ये थोड़ा सा यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है। और किसी मित्र के पास कोई ट्रिक हो इसकी विशेष तो मैं ज़रूर चाहूँगा आप लोग शेयर करें। जैसा मैंने बताया था ये एक सहयोग के भाव से चलने वाली क्लास है, प्लीज़ आप लोग भी शेयर करिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कहाँ है भाई? यस, अगला क्वेश्चन आया है UPPGT में, नहीं टीजीटी में, टीजीटी 2016 का सवाल है ये। क्या सवाल दिया है? The area enclose between the curve y equal to sine x, the area enclose between the curve y equal to sine x and y equal to cos x, y equal to cos x, और कहाँ से कहाँ दिया गया है आपको भाई साहब, जीरो से लेके पाई बाई टू तक का आपको कर्व बताना है कि जीरो से लेके पाई बाई टू तक की वैल्यू आपको बतानी है। यहाँ इंटरवल दिया गया है जीरो से लेके पाई बाई टू, एक सेकेंड, जीरो से लेके पाई बाई फोर है, पाई बाई टू नहीं है, पाई बाई फोर है। चलिए तो देखिए हमारे पास दो कर्व हैं, एक कर्व हमारे पास क्या है, एक कर्व हमारे पास है y equal to sine x. तो y equal to sine x का ग्राफ जो है अधिकतम वैल्यू वन तक उठता है और इस तरीके से जीरो से लेके पाई बाई फोर निकालना है, तो ये जीरो और पाई हमने निकाल लिया है। ओके, और y equal to cos x का ग्राफ जो होता है वो यहाँ से यहाँ की ओर गिरता है, ये देखिए। ओके, तो ये हमें दोनों कर्व के बीच का एरिया निकालना है जीरो से लेके पाई बाई फोर के बीच में। तो यहाँ पर जो हमको कटान बिंदु मिलता है वो क्या मिलता है, जीरो से लेके पाई बाई फोर। अब आप देखिए दोनों ग्राफ के बीच का जो शेडेड एरिया होता है, अगर आप बात करते जीरो से लेके पाई बाई टू तो फिर थोड़ी सी पिक्चर अलग हो जाती। क्यों अलग हो जाती, इस चीज़ को समझिएगा गंभीरता से। भाई यहाँ तक का जीरो से लेके पाई बाई फोर तक का दोनों ग्राफ का एरिया इंक्लूडेड ये बनेगा जो मैं रेड पोर्शन से शो कर रहा हूँ, ठीक है ना।
और अगर आप जीरो से लेके पाई बाई टू तक बोलते तो देखिए पाई बाई टू यहाँ पे आएगा, ये पाई बाई टू बनेगा, तो उस समय तक पाई बाई टू तक का एरिया कितना बनता, ये बनता। तो आपको दो बार निकालना पड़ता। हालांकि सिमेट्रिक कर्व मुझे महसूस हो रहा है तो इसको डबल करके भी जस्ट इसका आंसर आ जाएगा। हम्म, तो उसको डबल करके भी इसका आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन में यदि पाई बाई फोर हो या पाई बाई टू हो तो भी कोई ऐसी विशेष समस्या आने वाली नहीं है, हम एक का गुना दो कर देंगे तो भी आंसर हमारे पास आ जाएगा। अब देखिए इसको हम हल करते हैं तो पहले पोर्शन में यदि हम जीरो से लेके पाई बाई फोर तक का एरिया निकालेंगे तो ऊपर कॉस का ग्राफ चलेगा और नीचे किसका चलेगा, साइन का ग्राफ चलेगा। तो मैं अपने आंसर को आगे बढ़ाता हूँ। चलिए, तो required area A equal to limit चला दो जीरो से लेके पाई बाई फोर, ऊपर है कॉस का ग्राफ तो कॉस ऑफ एक्स और नीचे है साइन का तो साइन ऑफ एक्स का डी एक्स, जीरो से लेके पाई बाई फोर तक का। ओके, तो इसको आप हल कर लेंगे। एक बात, अगर मान लीजिए ये क्वेश्चन होता जीरो से लेके पाई बाई टू तक का, तब क्या करते? तब देखिए एक तो तरीका है कि जो आंसर आया उसका डबल कर दो, क्योंकि देखने ही से ही समझ में आ रहा है कि ये दोनों क्या है, सिमेट्रिक हैं। और यदि पूरा पूरा करना है तो क्या करते मित्रों, तो आप जीरो से लेके पाई बाई फोर तक लेते और यहाँ ऊपर आपका एरिया जो चलता वो चलता कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स डी एक्स, और इसके बाद अगला चलता पाई बाई फोर से लेके पाई बाई टू, और क्या चलता भाई साहब, ये ये चलता आपका कितना, sine x minus cos x. तो क्योंकि इसमें साइन एक्स ऊपर है और कॉस एक्स क्या है, नीचे है, तो ये आपके पास चलता sine x minus cos x. तो जहाँ पर प्रॉब्लम हो आपको तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और यदि कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो एक काम करिए, मॉड लगा दीजिए, क्योंकि मॉड लगाने में जो आप गलत करेंगे वो चीज़ वहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगी और कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो आई होप आपको ये चीज़ कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। इस तरीके से आप जो है जीरो से लेके पाई बाई टू के बीच का एरिया निकाल सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। टीजीटी 2005 में आया हुआ सवाल। मित्रों कह रहा है कि area bounded between the curve y equal to x minus one, y equal to mod of x minus one equal to y equal to y x minus one, y equal to zero, भाई y equal to zero मतलब x axis, and mod x equal to two. ये लीजिए, इसके बीच का एरिया हमको निकालना है। तो सबसे बेहतर टेक्निक है इसके बीच के एरिया निकालने की कि आप इसका ग्राफ ड्रॉ कर लें। तो देखिए मैं अपने यहाँ पे x और y एक्सेस ड्रॉ कर लेता हूँ। ये हमारा x एक्सेस है, ये y एक्सेस है, ओके। और y, y equal to zero मतलब x एक्सेस, मतलब x एक्सेस के साथ हमको एरिया निकालना है। अब mod of x minus one, mod of x minus one कहाँ पे टूटेगा, x माइनस वन अंदर की चीज़ को जीरो करो तो x इक्वल टू वन पे, तो x इक्वल टू वन पे आप तोड़ दीजिए, तो एक लाइन यूं खींच दीजिए और एक लाइन इस तरीके से यूँ खींच दीजिए, ये आपकी लाइन चली गई है। ओके, अरे भाई ये गायब क्यों हो गई? एक लाइन आपने इधर की ओर खींच दी है और एक लाइन आपने इधर की ओर खींच दी है। चलिए दूसरा आपके पास क्या है, दूसरा आपके पास है mod x equal to two. Mod x equal to two का मतलब कितना होता है? Mod x equal to two का मतलब होता है x equal to two plus minus two हुआ करता है, ठीक है ना। तो ये देखिए y equal to x minus one था, ये तो हो गया। दूसरा mod x equal to two मतलब x equal to plus minus two, मतलब एक line x equal to two ये जाएगी और दूसरी line x equal to minus two ये जाएगी। ये लाइन क्या है भाई साहब? ये है x equal to minus two, ये लाइन है x equal to to. यहाँ पे x का बिंदु जो है वो क्या है, वन है। ओके, ये y axis है जो गायब हो चुका है इनकी चकाचौंध में, ये अपना बेचारा ओरिजिन है। हमको क्या चाहिए, हमको इन तीनों कर्व के बीच का एरिया चाहिए जहाँ पर तीनों अपना एरिया शेड करें। हमको इन तीनों के बीच का एरिया चाहिए है जहाँ पर ये तीनों लाइन हों, ठीक है। अब आप देखिए ध्यान से भाई, एक तो एरिया आपके पास ये वाला बन रहा है और एक एरिया आपके पास में ये वाला बन रहा है, बस इतना बन रहा है। तो आप क्यों ना यहाँ पर लगा लें, यहाँ पे देखिए माइनस टू है ना, हाँ बिंदु माइनस टू है, तो क्षेत्रफल लगाइए त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो पहला वाला जो इसका क्षेत्रफल निकलेगा वो निकलेगा एक बटा दो, आधार कितना हो जाएगा देखिए वन से लेके माइनस टू मतलब तीन, और ऊंचाई कितनी निकलेगी इस त्रिभुज की, यहाँ पर देखिए x equal to minus two है और रेखा जा रही है यहाँ पे कितनी, x equal to minus two पे y equal to mod of x minus one. तो mod of x minus one पे माइनस टू रख दीजिए, तो माइनस टू माइनस वन कितना हो गया माइनस थ्री, मतलब ऊंचाई मिल गई आपको थ्री। तो एक बटे दो तीन गुणे तीन, ये हो गया इधर का क्षेत्रफल, और इधर x equal to to है और यहाँ पर कर्व जो जा रहा है वो क्या चल रहा है, y equal to x minus one, तो टू और माइनस वन कितना आएगा यहाँ की ऊंचाई, यहाँ वन आएगी, मतलब पॉइंट बनेगा टू कॉमा वन। तो इधर का क्षेत्रफल निकालेंगे कितना होगा एक बटे दो, आधार कितना हो जाएगा एक से ले तक के दो तक का गैप कितना होगा भाई साहब, एक ही होगा, और ऊंचाई भी कितनी है एक, यानी कि एक बटे दो। तो इधर का आ गया आंसर नौ बटे दो और इधर का आ गया आंसर एक बटे दो, तो टोटल एरिया इक्वल टू नौ बटे दो प्लस एक बटे दो यानी दस बटे दो। आंसर आ गया कितना अपने पास, दस में दो का भाग दिया पाँच आ गया। डन। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है 2005 के एग्जाम में, आइए उसको डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है in the interval zero to pi by two, हमारे पास एक इंटरवल दिया है zero to pi by two, in the interval zero to pi by two area lying between the curve y equal to tan x and y equal to cot x। लीजिए भाई साहब, y is equal to tan x और y equal to cot x का आपको क्षेत्रफल निकालना है। चलिए निकालते हैं। ऑप्शंस क्या दिए हुए हैं, काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए हैं, मैं पढ़ देता हूँ। लॉग टू है, one by two pi log two है, one by four pi log two और नन ऑफ these. तो पहले तो हमें इनका ग्राफ बनाना पड़ेगा, इन क्वेश्चंस का हमें ग्राफ बनाना पड़ेगा। Y equal to tan x और y equal to cot x का हम ग्राफ बनाते हैं। देखिए तो y equal to tan x का ग्राफ कैसा जाता है आप सभी जानते हैं। ये अपने पास में ये कितना मार्जिन होता है, ये होता है पाई बाई टू, और y equal to tan x का ग्राफ जीरो से लेके पाई बाई टू के केस में यहाँ से जाके कुछ इस तरीके से ये y equal to tan x का ग्राफ चला गया है। ओके, और कॉट की वैल्यू जीरो पर कितनी होती है, कॉट जीरो इक्वल टू होता है इन्फिनिटी। ओके, और पाई बाई फोर पर ये दोनों मैच करते हैं और कॉट पाई बाई टू कितना होता है, जीरो हो जाता है। ये देखिए, और इसके बाद ये ग्राफ नीचे की ओर निकल जाता है। तो भाई साहब आपको एरिया कौन सा चाहिए, आपको जीरो से लेके पाई बाई टू दोनों कॉट और टेन के बीच का एरिया चाहिए है, मतलब ये आपको एरिया चाहिए, ठीक है ना। तो मजे की बात क्या है, ये दोनों यहाँ पर पाई बाई फोर पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का जो पहला पार्ट एरिया, एक्सक्यूज मी, यहाँ से यहाँ तक का पहले पार्ट का एरिया कौन शेड करेगा भाई साहब, यहाँ से यहाँ तक का पहले पार्ट का एरिया शेड करेगा, ये कौन सा ग्राफ है, टेन एक्स। और यहाँ से यहाँ तक का ग्राफ का एरिया कौन शेड करेगा, ये है कौन सा, कॉट एक्स। ओके, तो इसका आंसर बनाता हूँ, एरिया इक्वल्स टू जीरो से लेके pi by four tan x plus pi by four से लेके pi by two cot x. चलिए टेन एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, लॉग सेक एक्स होता है, और लॉग सेक एक्स में लिमिट कितनी लग जाएगी, जीरो से लेके पाई बाई फोर प्लस ये क्या होती है भाई साहब, ये होती है लॉग साइन एक्स, और इसमें भी लिमिट लग जाएगी जीरो पाई बाई फोर से लेके पाई बाई टू। चलिए सॉल्व करता हूँ इसमें, तो log sec pi by four, sec pi by four, cos pi by four होता है वन अपॉन रूट टू, तो ये कितना हो जाएगा log root two minus sec zero का मान कितना होता है, sec zero equal to one, तो लॉग जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, लॉग वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ओके, और फिर आगे आइए तो देखिए फिर से ये कितना हो जाएगा, log sine pi by two, sine pi by two होता है वन, लॉग वन की वैल्यू जीरो हो जाएगी, माइनस आएगा और यहाँ पर log sine pi by four मतलब फिर से log one upon root two, क्योंकि साइन पाई बाई फोर की वैल्यू होती है log one upon root two. आइए ये हो गया लॉग रूट टू ये तो जीरो का खेल खत्म, minus log a upon b equal to log a minus log b, तो लॉग वन और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस लॉग रूट टू, तो लॉग वन फिर से जीरो हो गया और ये प्लस हो जाएगा, माफ़ कीजिएगा, okay one upon root two, log root two log root two दो बार हो गए तो two log root two, okay two log root two. अब यहाँ पे यही आंसर होगा टू लॉग रूट टू, और टू लॉग रूट टू को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू लॉग रूट टू मतलब टू की पावर वन बाई टू। अब वन बाई टू को इसको आगे ले आइए तो two into one upon two log of two, two से टू कैंसिल हो गया तो इसका आंसर कितना आएगा log two. Let me check option में लॉग टू है कि नहीं है, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए जो है लॉग टू ही है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the area between the curve y square equal to x, मतलब हमारे पास पैराबोला है y square equal to x और एक लाइन है हमारे पास y is equal to mod x, ठीक है ना, और हमें इसके बीच का एरिया चाहिए है। तो कैसे हल करेंगे, देखिए इसके बीच का एरिया हमें निकालना है, तो y square equal to mod x, y square equal to x मतलब ये x की तरफ इस तरीके से खुलेगा और y equal to mod x जो है एक लाइन जो है एक इधर जाएगी और एक इधर जाएगी। ये आपका शेडेड पार्ट का एरिया आपको निकालना है, ठीक है ना। तो इसके ऑप्शंस क्या दिए हैं, इसके ऑप्शन दिए गए हैं एक, एक बटे तीन, दो बटे तीन, एक बटे छः। एक पहला ऑप्शन है एक, दूसरा ऑप्शन है एक बटे तीन, तीसरा ऑप्शन है दो बटे तीन और चौथा ऑप्शन है एक बटे छः। अब मैं इसको करने के पहले ये बताऊंगा कि देखिए यहाँ पर ये जो लाइन है ये y equal to x है और ये जो लाइन है ये है y equal to minus x. तो यदि इसकी तुलना की जाए y equal to m x से, तो यहाँ पे m की वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है। और हमारे पास एक ट्रिक होती है कि यदि कोई पैराबोला हमारे पास y square equal to four a x और y equal to m x के बीच का हमको एरिया निकालना है, तो इसकी ट्रिक होती है answer eight a square upon three m cube. ये कुछ ट्रिक हुआ करती है eight a square upon three m cube. तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे y square equal to y square equal to x में फोर ए का मान कितना आ रहा है भाई साहब, फोर ए का मान एक आ रहा है, तो a equal to कितना हो गया वन अपॉन फोर। तो यदि मैं इस ट्रिक से इसका आंसर निकालूं तो एट इंटू ए का स्क्वायर, तो एट और ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा, क्योंकि ए है वन बाई फोर तो वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा, इंटू थ्री और m का क्यूब m कितना है वन, तो एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो आंसर हो गया कितना वन अपॉन सिक्स। तो इससे बेहतर ट्रिक नहीं हो सकती है, ये सबसे अच्छा फॉर्मूला है। तो आप लोग एक बार फिर से इसकी ट्रिक नोट कर लीजिए। ट्रिक, अगर आपके पास में कोई पैराबोला है अगर आपके पास में कोई पैराबोला है y square equal to four a x और कोई लाइन आपके पास में जा रही है y equal to m x, तो इसके बीच का जो शेडेड पार्ट का एरिया होता है वो होता है कितना, eight a square upon three m cube. बार बार इसको नोट करें, eight a square upon three m cube. Okay, अब बड़ी मेथड क्यों यूज़ में लेना, जब आपके पास ये ट्रिक है तो कोई आपको बड़ी मेथड से लगाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो आया है वो संबंध एवं फलन चैप्टर का क्वेश्चन है। मैं क्वेश्चन को लिख देता हूँ। ओके, ये टीजीटी 2009 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, let x and y be the subset of R, मतलब x जो है वो भी किसका सबसेट है, आर का, और y जो है वो भी किसका सबसेट है, आर का। Let x and y be the subset of R, और आर क्या होता है, set of all real number. The function f is such that, function, एक फंक्शन यहाँ पे एफ है जो कि कहाँ से कहाँ डिफाइन होता है, एक्स से लेके वाई में डिफाइन होता है, और किस तरह से डिफाइन हो रहा है, f x equal to f x equal to x square, f x equal to x square. तो आपको बताना है कि जहाँ पे x belongs to capital X है, भाई ये तो पता ही होगा x belongs to capital X है, तो आपको बताना है कि is one one but not on to, मतलब जो फंक्शन है वो वन वन तो है बट ऑन टू नहीं है, but not on to. Okay, आपको बताना है इन कौन से इंटरवल में आपका जो फंक्शन होगा वो वन वन होगा बट ऑन टू नहीं होगा। ए ऑप्शन दिया है x equal to y equal to R plus, दूसरा ऑप्शन आपके पास में है x equal to r y equal to r plus. Okay, तीसरा आपके पास में है, देखिए वन वन तो होना चाहिए और ऑन टू नहीं होना चाहिए। तीसरा आपके पास ऑप्शन है x equal to r plus and y equal to r, और चौथा ऑप्शन आपके पास में है x equal to y equal to r. तो देखिए फंक्शन क्या है, y equal to x square, function है f x equal to x square, मतलब जो भी आप देंगे आपको पॉजिटिव मिलेगा, जो भी आप देंगे आपको क्या मिलेगा, पॉजिटिव। ओके, तो अगर आप यहाँ पर आर प्लस लेंगे तो क्या हो जाएगा, वो ऑन टू हाँ, हमको क्वेश्चन पूछा गया one one but not onto, यहाँ पे मैंने वर्ड नहीं लिखा था। तो देखिए अगर आप यहाँ पे आर प्लस ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ऑन टू हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव नंबर का स्क्वायर करेंगे तो केवल पॉजिटिव आएगा, तो आर प्लस में वो क्या हो जाएगा, ऑन टू हो जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। और अगर आप ये, तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है, ओके, ये ऑप्शन भी हो नहीं सकता है। अब कह रहा है x equal to y equal to r, मतलब आपने नेगेटिव नंबर भी ले लिए और पॉजिटिव नंबर भी ले लिए, ठीक है ना, नेगेटिव नंबर भी ले लिए और पॉजिटिव नंबर भी ले लिए, तो क्या सिचुएशन आएगी देखिए, तो x equal to y equal to अगर आर आपने ले लिया है तो वन वन बनेगा क्या? नहीं, किसी हालत में ये वन वन नहीं बनेगा उस समय, ओके, किसी हालत में वन वन नहीं बनेगा। कैसे नहीं बनेगा? जैसे सपोज आपके पास एक एलिमेंट है माइनस वन और एक एलिमेंट है आपके पास प्लस वन, तो दोनों का आउटपुट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। जबकि क्वेश्चन में बोला गया है कि आपका क्या होना चाहिए, वन वन, तो ये भी वन वन को सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, आपका आंसर होगा थर्ड वाला, मतलब x is the collection of positive real number and y is the all real number, ठीक है। तो इस तरीके से ये वन वन होगा मगर ऑन टू नहीं होगा, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन आया है टीजीटी 2009 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए आपके पास कह रहा है कि अगर कोई डिटर्मिनेंट जो दिया गया है d is equals to, ये है one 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 plus x and one और one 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 plus y, ये दिया गया है। कह रहा है जहां पर x की वैल्यू ज़ीरो के इक्वल नहीं है और y जो है ज़ीरो के इक्वल नहीं है, मतलब x is also not equal to zero and y is also not equal to zero. तो कह रहा है कि बताइए जो d होगा, d डिटर्मिनेंट जो होगा वो कैसा होगा। फर्स्ट ऑप्शन दिया है divisible by neither x nor y, ना तो x से विभाजित होगा ना तो y से। दूसरा कह रहा है भाई ऑप्शन, दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा ऑप्शन इनका कहना है, दूसरा ऑप्शन किनका कहना है divisible by both x and y, दो मतलब दोनों x और y से विभाजित होगा, ओके। तीसरा आपके पास जो है, तीसरा आपके पास है divisible by x but not by y, x से तो विभाजित होगा मगर y से विभाजित नहीं होगा। और चौथा ऑप्शन है divisible by y but not by x, y से होगा मगर x से नहीं होगा। तो एक काम कर सकते हैं आप, यदि शॉर्ट ट्रिक लगाना चाहते हैं तो x की जगह टू ले लें और y की जगह थ्री ले लें, ओके।
X की जगह टू ले लें और y की जगह थ्री ले लें, बट देख लें कोई ऑप्शन तो मैच नहीं हो रहा है, ना तो x से ना तो y से। ओके, मगर देखिए आप प्रॉब्लम में तब पड़ जाएंगे कि जैसे मान लो आंसर आ गया छः आ गया, इस डिटर्मिनेंट का आंसर क्या आ गया, छः आ गया। तो छः जो है वो x से भी विभाजित होगा क्योंकि x दो है, और छः जो है तीन से विभाजित होगा। अकेले x से भी हो जाएगा, अकेले y से भी हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन पुट करके इसको चेक करने में थोड़ी दिक्कत है। अपन इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो सिंपल लगाते हैं, क्या ऑपरेशन लगाते हैं, C one tends to C one minus C two. Okay, तो C one tends to C one minus C two लगाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये अपने पास हो जाएगा जीरो, और one minus one minus x मतलब कि माइनस एक्स, और वन माइनस वन कितना हो गया जीरो, ये हो गया वन वन, ये हो गया वन प्लस एक्स और ये भी वन, और ये हो गया वन और ये हो गया वन प्लस वाई। आइए इसको सॉल्व करते हैं इसके रिस्पेक्ट में। तो फर्स्ट प्लस माइनस प्लस, तो क्या हो जाएगा, सॉल्व करके एक्स हो जाएगा और अपर ये बनेगा one plus y minus one. Okay, this into this और दिस इंटू दिस. तो यहाँ पे देखिए आंसर कितना आ गया, एक्स इंटू वाई, मतलब एक्स से भी विभाजित होगा और वाई से भी विभाजित होगा। तो आंसर एक्स तथा वाई दोनों से विभाजित होगा। बहुत ही सरल सवाल था ये। चलिए ओके, अगला कंसेप्ट की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास में, अगला क्वेश्चन आपके पास में दिया है, if y is equals to y is equals to x की power x plus one upon x की पावर, सॉरी एक्स स्क्वायर है ये, x square plus one upon x square, फिर इसके नीचे भी one upon x square plus one upon x square and so on आपको ये चल रहा है, ठीक ना। तो इसका आपको अवकलन करना है, आप इसको कैसे अवकलन करेंगे, ठीक है ना, आप इसको कैसे अवकलन करेंगे। तो ध्यान से देखिए, यदि यहाँ से इसको हल करने के लिए ये है कि ये क्या स्ट्रक्चर बन रही है, ये स्ट्रक्चर ऐसी बन रही है y is equal to f x plus one upon f x plus one upon f x plus one upon f x. इस तरीके की स्ट्रक्चर अगर आपके पास बनती है तो आप इसको दो तरीकों से हल कर सकते हैं। एक तो ये पूरा का पूरा कितना हो जाएगा, y हो जाएगा, ओके, ये पूरा का पूरा कितना हो जाएगा, y हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस पूरे के पूरे को आप x square plus one upon y लेके भी हल कर सकते हैं। और दूसरा इसका शॉर्ट ट्रिक अगर आप याद करना, याद कर रखें तो शॉर्ट ट्रिक इसकी नोट कर लीजिए इस तरीके के क्वेश्चन की, d by d x is equals to D by d x equals to f x, मतलब आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा y into f dash x upon two y minus f x, two y minus f x. Okay, y into f dash x upon two y minus f x. मैं कहूँगा आप इसको याद कर लें, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन आया था, देखिए आपके पास जो क्वेश्चन था एफ एक्स इक्वल टू क्या था, x square plus one upon x square plus one upon x square plus one upon x square, इस तरीके का क्वेश्चन था। तो यहाँ पे एफ डैश एक्स कितना बनेगा, टू एक्स, तो आंसर कितना हो जाएगा इसका, इसका आंसर हो जाएगा y into two x multiply by two y minus f x कितना है, एक्स स्क्वायर। ओके, तो एक मिनट में इसकी शॉर्ट ट्रिक बना लीजिए, आपको एक मिनट दिया, आप एक मिनट में इसकी जल्दी से शॉर्ट ट्रिक नोट कर लीजिए। ओके, फंक्शन का टाइप क्या है, अगर आपके पास फंक्शन का टाइप है इफ, इफ आपके पास y is equals to है f x plus one upon f x plus one upon f x plus one upon f x, इस तरीके की यदि डायरेक्टली इन्फानाइट फॉर्म में जाती जा रही है कोई सीरीज, तो d by d x equals to कितना हो जाएगा इसका, d by d x हो जाएगा y into f dash x upon two y minus f x, y into f dash x upon two y minus f x. चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, उसमें भी हम एक ट्रिक डिस्कस करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है और ट्रिक क्या है। यस, क्वेश्चन है आपके पास में कि इफ फंक्शन है आपके पास में, क्वेश्चन दिया गया है इफ टू की पावर एक्स प्लस टू की power y equal to two की पावर एक्स प्लस वाई, ऊपर ही है टू की पावर एक्स प्लस टू की power y equal to two की power x plus y. Okay, तो आपको बताना है कि d y by d x क्या होगा। मैं आपके लिए इसकी बहुत अच्छी शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, कैसे करेंगे। देखिए अगर आपके पास में कोई फंक्शन है जैसे जिसको आप लिख सकते हैं f x comma y equal to zero, दो वेरिएबल का क्वेश्चन है। अगर आपको f x comma y equal to zero करना है तो आपको निकालना है d y by d x. तो इसकी ट्रिक होती है minus of del f by del x divided by del f by del y. Okay, इसको डेल को बोलते हैं अपन पार्शियल डिफरेंशिएशन, मतलब y को कांस्टेंट मान के x का डिफरेंशिएशन और फिर नीचे x को कांस्टेंट मान के y का डिफरेंशिएशन। तो सबसे पहले इसको f x comma y equal to zero की फॉर्म में बनाएंगे तो कैसा बन जाएगा, टू की पावर x प्लस टू की पावर y माइनस टू की power x plus y equal to कितना, ज़ीरो। अब निकालते हैं d y by d x. कैसे निकालेंगे, देखिए सबसे पहले x का पदों में डिफरेंशिएशन y को कांस्टेंट मानेंगे तो x के पदों में डिफरेंशिएशन ये हो जाएगा टू की पावर x लॉग टू, अगला y अकेला है तो जीरो हो जाएगा, माइनस टू की पावर y कांस्टेंट आ जाएगा और इसका कितना हो जाएगा टू की पावर x लॉग टू, ये हो गया। ओके यस। तो और मैं एक चीज़ भूल गया ऊपर, यहाँ माइनस लगाया जाता है, यहाँ पे क्या लगाते हैं अपन, बाहर माइनस। नीचे देखिए x को कांस्टेंट मान के y के पदों का डिफरेंशिएशन टू की पावर x का कितना हो जाएगा जीरो और इसका हो जाएगा टू की पावर y लॉग टू और माइनस टू की पावर x कांस्टेंट आ जाएगा और ये हो जाएगा टू की पावर y लॉग टू। ठीक है, अब आप यहाँ से टू की power x log two common ले लें ऊपर से, तो कितना बन जाएगा टू की पावर x लॉग टू, ये माइनस साइन का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस टू की पावर y माइनस टू की पावर x, और नीचे से टू की पावर y लॉग टू अगर कॉमन ले लें तो कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा, हम्म, ऊपर में देखिए यहाँ से वन बचेगा, मैंने यहाँ पे टू की power x log two common लिया है और यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गई, टू की पावर y माइनस वन बचेगा। ओके, और यहाँ पे देखिए कितना बचेगा, यहाँ पे टू की पावर y लॉग टू आ गया है तो वन माइनस टू की पावर x, लॉग टू से लॉग टू कैंसिल कर दीजिए तो आपके पास कितना आंसर आ गया, टू की पावर x अपॉन टू की पावर y, मतलब टू की पावर x माइनस वाई और ऊपर बचा टू की power y minus one divided by one minus two की power x. So this is your answer. तो नोट कर लेंगे, पार्शियल डिफरेंशिएशन जो होता है आपकी बड़ी मदद करता है इस तरीके के क्वेश्चन में, बट याद रखिएगा कि अगर आपके पास फंक्शन x कॉमा वाई दोनों का mix function equal to zero है तो आपके पास जो d y by d x निकलेगा that is equal to minus of, minus of delta y upon delta x और divided by negative of delta f by delta x, delta f by delta x और divided by delta f by delta y, जो आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है। इस फॉर्मूले को नोट कर लीजिए अच्छे से, ये बहुत बढ़िया कमाल की शॉर्ट ट्रिक है, आपका बहुत सारा समय बचाएगी, नहीं तो पक्षांतर करना पड़ेगा, इधर का उधर करना पड़ता है, काफ़ी सारा समय ख़राब होता है। तो एक बार फिर से मैं इसको समराइज़ कर देता हूँ इस ट्रिक को कि भैया जो d y by d x होता है, d y by d x होता है कितना होता है, minus of del f upon delta x और अपॉन में del f upon delta y हुआ करता है। और याद रहे कब लगता है, when f x comma y equal to zero.
ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है टीजीटी में आया हुआ, स्पेशल क्वेश्चन है ये, टीजीटी 2009 में पूछा गया सवाल। सवाल कह रहा volume of a solid generated by the revolution of curve y equal to a x square, generated by the curve y equal to a square upon x, a square ही तो है, ए क्यूब है, सॉरी। तो आपके पास क्वेश्चन क्या है, volume of the solid generated by revolution of the curve y equal to a cube upon a square plus x square, okay, about its asymptote, about its asymptote, A S Y M P T O T E. Hindi में प्रश्न पढ़ूं, वक्र y equal to a cube upon a x square a square plus x square का अनंत स्पर्शी, ओके, अनंत स्पर्शी, एस, एसिम्प्टोट को क्या बोलते हैं, अनंत स्पर्शी के सापेक्ष घुमाने में प्राप्त ठोस की आकृति का आयतन क्या होगा। कह रहा है अगर कोई अनंत स्पर्शी है तो इसके, इसके सापेक्ष, अनंत स्पर्शी के सापेक्ष ठोस को घुमाने में प्राप्त होने वाला आयतन क्या होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए देखिए किस तरीके का इसका कर्व बनेगा। थोड़ी सी चीज़ें इसमें आपको ध्यान में रख करके जानी पड़ेंगी। अनंत स्पर्शी का रूल क्या होता है, इसमें आपको अनंत स्पर्शी का एक सिरा बनता है माइनस इन्फिनिटी और एक सिरा बनता है प्लस इन्फिनिटी। और क्योंकि यहाँ पर ये जो है वॉल्यूम निकालना है, क्या निकालना है, वॉल्यूम निकालना है, तो आपको फलन क्या स्क्वायर लिखाना पड़ता है, F S x square d x, okay. तो यहाँ पे जो कर्व चलेगा f x square d x. तो चलिए इसको हल करते हैं। आपके पास जो फलन दिया गया है, फलन दिया गया है y equal to a cube upon a square plus x square, ये आपके पास फलन दिया गया है a cube upon a square plus x square, ठीक। चलिए देखिए, x का मान अनंत रखने पर लगभग इसका मान जीरो की तरफ जाएगा और बीच में हाईएस्ट पॉइंट पे जाएगा। तो एक आइडिया लगा लीजिए, इस तरीके का ग्राफ बनेगा।
यस, तो ये जो फील्ड है ये माइनस इन्फिनिटी है और ये क्या है, प्लस इन्फिनिटी। अब कह रहा है कि अगर इस कर्व को अनंत स्पर्शी के सापेक्ष घुमाया जाए तो आकृति का आयतन क्या प्राप्त होगा। तो क्या होगा आकृति का आयतन प्राप्त? फॉर्मूला हमने बताया, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, यहाँ पे आता है साथ में pi, okay, F X square का डी एक्स। तो चलिए इसको हल करते हैं, कैसे हल होगा ये देखिए। तो अपने पास है क्या, अगले पेज में सॉल्व करता हूँ मैं इसको। पाई माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी एफ एक्स का स्क्वायर, तो मेरे पास क्या था ए क्यूब, तो ए क्यूब का हो जाएगा ए की पावर सिक्स और x square plus a square का होल स्क्वायर, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या है, डी एक्स है। देखो भाई साहब, ये पूरा का पूरा फलन कैसा समफलन है, और समफलन आपको पता है कि टूट जाता है, तो ये पाई हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, और ये लिमिट जो है ब्रेक हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, जीरो से लेके इन्फिनिटी, क्योंकि माइनस ए से ए जो होता है जीरो से लेके ए में टूट जाता है। ए की पावर सिक्स आप बाहर ले लीजिए, कोई काम का नहीं है। और आपके पास क्या बच गया, d x upon x square plus a square का whole square, d x upon x square plus a a square का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो टू पाई ए की पावर सिक्स हो चुका है। अब आपको सॉल्व करना है d x upon x square plus a square का होल स्क्वायर। चलिए बताइए मित्रों, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इंटीग्रेशन बस प्रॉब्लम है हमारे लिए, तो जीरो से इन्फिनिटी, ये इसके सामने यहाँ पर दो पार्ट हैं, x square plus a square और x square plus a square. चलिए कोई दिक्कत नहीं है, हम क्या करते हैं कि x square plus a square को हम ले लेते हैं टी, मगर टी लेंगे तो ऊपर एक्स की पावर नहीं है, तो टी लेने पे यहाँ पे काम नहीं चलने वाला है, क्योंकि ऊपर एक भी एक्स नहीं है, तो टी लेने पर यहाँ पे काम नहीं चलने वाला है। तो क्या पुट किया जाए बताइए आप लोग थोड़ा प्लीज़, ये हमें सॉल्व करना पड़ेगा सब्सटीट्यूशन से। ओके, तो हम independently x square plus a square को अलग से ही सॉल्व करते हैं और वैल्यू लेकर के आते हैं। ओके, देखिए तो क्या है हमारे पास में, हमारे पास में है d x upon x square plus a square का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे मैं वैल्यू रखता हूँ एक्स की वैल्यू टेन थीटा, क्योंकि मेरे को वही सपोर्ट करते हुए दिख रही है। तो मैं यहाँ पे x equal to a tan theta put करता हूँ। तो x equal to a tan theta put करने पर मैं इसको कर दूँ d x upon d theta, तो ए और टेन थीटा का कितना हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा।
तो dx equal to हो जाएगा ए सेक स्क्वायर थीटा और डी थीटा। तो मेरे पास हो जाएगा यहाँ पे लिमिट तो चल रही कितनी, जीरो से लेके पाई बाई टू, ना ना जीरो से लेके इन्फिनिटी चल रही थी ना, यस जीरो से लेके इन्फिनिटी। तो देखिए जब मैं पुट कर रहा हूँ x equal to A tan theta, तो जब x की वैल्यू ज़ीरो तो a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो, और जब x की वैल्यू हमारे पास कितनी इन्फिनिटी पुट करूँगा तो ये कितना हो जाएगा पाई बाई टू, और dx की जगह कितना आ चुका है a sec square theta d theta, और नीचे एक्स स्क्वायर की जगह a square tan square theta, x square की जगह a square tan square theta और प्लस ए स्क्वायर, तो नीचे बन गया ए स्क्वायर, ठीक, और यहाँ पे बन जाएगा वो ए स्क्वायर कॉमन आने पर कितना बन जाएगा, ए स्क्वायर कॉमन आ गया और ब्रैकेट में बच गया one plus tan square theta, मतलब कि सेक स्क्वायर थीटा, और पूरे का लगा हुआ है होल स्क्वायर। यस, तो देखिए क्या हो जाएगा, ऊपर ऊपर पावर ए है वन है और नीचे पावर दो की दो चार हो गई, तो one upon a cube zero से लेके pi by two sec square theta एक बार और नीचे दो बार है, तो एक एक बार कैंसिल हो जाएगा, केवल आपके पास क्या बच जाएगा one upon sec square theta, और डी थीटा तो है ही है, तो वन अपॉन ए क्यूब, इसके आगे कर रहा हूँ मैं, one upon a cube zero से लेके pi by two sec square theta का reciprocal cos square theta d theta, जिसको मैं बना सकता हूँ वन अपॉन ए क्यूब, और क्या था टू भी था ना, जीरो से लेके पाई बाई टू में, हाँ टू पाई ए की पावर सिक्स, ये मैं बाद में रख देता हूँ, है ना, इसको मैं बाद में रख दूंगा क्योंकि मैं अभी इंडिविजुअली बस इतना सॉल्व कर रहा हूँ, वो सब मैं बाद में रख दूंगा। तो चलिए ये देखिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा का one plus cos two theta by two, तो ये टू बाहर आ गया और लिमिट है जीरो से लेके पाई बाई टू, अभी इंटीग्रेशन हुआ नहीं है बट, तो ये हो गया one upon two a cube. चलिए वन का इंटीग्रेशन कितना होता है, यहाँ पे डी थीटा है तो डी थीटा के टर्म्स में वन का इंटीग्रेशन हो जाएगा थीटा, और कॉस टू थीटा का हो जाएगा कितना, कॉस का इंटीग्रेशन होता है sine two theta by two. Oh my god कितनी मेहनत करनी पड़ रही, जीरो से लेके पाई बाई टू। चलिए one upon two a cube ये तो ठीक है, ठीक है, थीटा की जगह रख दो भाई साहब pi by two plus sine two theta, यानी two into pi by two, यानी कि ये पूरा का पूरा हो गया जीरो। अगले केस में थीटा की जगह जीरो और ये भी जीरो हो गया, तो चलो कुल मिला के कितना आ गया, पाई बाई टू आ गया। तो ये हो जाएगा पाई बाई फोर और नीचे कितना, ए क्यूब। ओके, तो पाई बाई फोर ए का क्यूब हो गया ये। ए की पावर थ्री, ए स्क्वायर का होल स्क्वायर, यहाँ पे देख लें कोई मिस्टेक ना हुई हो बस। चलिए, तो ए स्क्वायर का होल स्क्वायर हो गया था ए की पावर फोर और ए, ठीक है, तो pi by two upon pi upon four A cube ये हमारे पास आ चुका है। और ऊपर हमने ये सॉल्व किया था टू पाई ए की पावर सिक्स। ओके, तो हल करते हैं इसको यहाँ से, तो टू पाई इंटू ए की पावर सिक्स मल्टीप्लाई बाई क्या आया था भाई साहब, ये आया था pi upon four, sine pi by two की वैल्यू तो वन हो गई थी ना, थीटा की जगह पाई बाई टू रखा था, कुछ मिस्टेक तो नहीं हुई है, पाई से पाई कैंसिल, चलो कोई दिक्कत नहीं, into pi by four A cube, चलिए into pi upon four A का क्यूब, ए क्यूब नीचे है, ठीक है ना। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो आंसर मेरे पास कितना आएगा, देखिए ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो पाई स्क्वायर और ए की पावर सिक्स से ए की power three cancel, A cube, तो आंसर हो गया पाई बाई टू ए की power three, pi by two A की पावर थ्री। बट ऑप्शन में मेरे पास ए की पावर थ्री है क्या, पाई स्क्वायर भी है, हाँ पाई स्क्वायर और अपॉन ए की power three by two, yes correct option B option है। ओके, तो इसका आंसर आएगा इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पर आपको ये चीज़ समझनी चाहिए कि जब आपको आयतन निकालने को बोले, ठीक है ना, तो क्या निकालना है, एसिम्प्टोट के द्वारा बनाया गया आयतन। ये क्वेश्चन में पूछा गया था आपसे कि अगर आपके पास कोई फलन है तो वो अगर कोई अपनी अनंत स्पर्शियों के साथ, अ-, अनंत स्पर्शियों को क्या बोलते हैं, एसिम्प्टोट, ठीक है ना, तो अनंत स्पर्शियों को एसिम्प्टोट बोला करते हैं। अगर वो अपनी अनंत स्पर्शियों को घुमाने के लिए, घुमाने के बाद जो आकृति का आयतन प्राप्त होगा तो उसका वैल्यू आपको बताना है कि आयतन की वैल्यू क्या होगी, आकृति का आयतन। तो मैं आपको बता देता हूँ एक बात कि आकृति का आयतन निकालने का जो रूल होता है वो नोट करिए, आयतन बराबर पाई माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी एफ एक्स का स्क्वायर डी एक्स। ये क्या है? अनंत स्पर्शी के सापेक्ष सापेक्ष एफ एक्स, एफ एक्स क्या है? वक्र, वक्र को घुमाने से प्राप्त होने वाला आयतन, होने वाला आयतन। ये एक मिसलेनियस कंसेप्ट है, मतलब सबसे अलग थलग कंसेप्ट है। अब इसमें ये ना जाइए कि ये कहाँ से आया, कैसे आया, इसकी जानकारी मुझे भी नहीं है, मैंने भी रट रखा है, आप भी रट लीजिए। तो इसमें क्या निकालना है मित्रों, हमको आयतन निकालना है। तो कर लिख लीजिए, किसी दिए गए वक्र का, वक्र का अनंत स्पर्शी के सापेक्ष घुमाने पर प्राप्त होने वाला आयतन, प्राप्त होने वाला आयतन बराबर होता है पाई लिमिट माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी और एफ एक्स का स्क्वायर और क्या डी एक्स। तो एक पाई बाहर रहता ही है, याद रखिएगा, हमने पाई पहले छोड़ दिया था, फिर ध्यान किया तो पाई अंदर रहता है। इस तरीके से इसको आप हल करेंगे। और बाकी इसमें इंटीग्रेशन आएगा ही, जिसकी महिमा अपरंपार है। तो इंटीग्रेशन का एक्सपर्ट आप होंगे तो उसको थोड़ा सा उसमें आपको एक्सपर्टीज़ अपनी दिखानी पड़ेगी और कर लेंगे अपन सॉल्व। चलिए, तो ये सवाल भी हो गया। चलिए अगला सवाल लिखिए, इसी पर आधारित एकदम सवाल है। क्वेश्चन है, the volume generated by revolving the arc Y. आपके पास है क्वेश्चन, लिख देता हूं इस बार। The volume generated by revolving The arc y is equal to क्या है भाई साहब इस समय आर्क, आर्क है हमारे पास under root one plus x square, y equal to under root one plus x square lying between x equal to zero to x equal to four. X equal to zero से लेके x इक्वल टू फोर तक ये आपके पास कोई कर्व एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना। मतलब अब जैसा भी होगा, ये x इक्वल टू जीरो है यहाँ पे और x इक्वल टू फोर तक ये कोई आर्क एग्जिस्ट करता है। अब यहाँ पर जो है आप इस कर्व को रोटेट कर रहे हो, इसके अबाउट जो है रोटेट कर रहे हो, मतलब ये इधर भी आएगा इधर भी आएगा। अब इसको रोटेट करने के बाद आपको बताना है कि जो क्षेत्र बनेगा, जो आयतन बनेगा, आयतन का मान क्या होगा। आपको बताना है आयतन का मान क्या होगा। तो अभी अभी मैंने आपको बताया है कि जो क्षेत्र जनित आयतन होता है वो कितना हुआ करता है। क्षेत्र जनित आयतन बराबर पाई, लिमिट कहाँ से कहाँ तक, देखिए लोअर दी गई है जीरो और अपर दी गई है फोर और कर्व का स्क्वायर एफ एक्स का स्क्वायर। तो यहाँ होगा पाई जीरो से लेके फोर और कर्व है भैया अपने पास under root one plus x square, F x है under root one plus x square, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा, सिंपल वन प्लस एक्स का स्क्वायर। ये तो बहुत आराम से क्वेश्चन हो जाएगा इस बार, ओके। तो ये हो जाएगा पाई, इसका एक्स का हो जाएगा एक्स और इसका हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री और लिमिट जीरो से लेके फोर, तो ये हो गया पाई, लिमिट एक्स का कितना हो जाएगा फोर और इसका चौंसठ बटा तीन, ठीक है ना। तो चार पाई चौंसठ चार तीन बारह, चौंसठ और बारह कितना होता है छिहत्तर बटे तीन, तो आंसर हो गया seventy six pi by three. ये इसका आंसर है, ऑप्शन में भी है seventy six pi by three. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे जो आपने देखा। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आया है 2003। क्वेश्चन कह रहा है area bounded by the parabola, area bounded by the parabola y square equal to two x आपके पास एक पैराबोला है और दूसरा है ordinate x equal to one और x equal to four, x equal to one है और x इक्वल टू फोर। लीजिए बनाइए, यह है अपना, और यहाँ पे ये लाइन है x इक्वल टू वन और x इक्वल टू फोर, आपको निकालना है। तो इसमें मैं क्या बताऊं, ये तो बहुत ही घटिया क्वेश्चन है एकदम। तो देखिए दो कर दीजिए, क्योंकि आपको ये बोला है पूरा एरिया निकालना है, ये बोला नहीं है एक्स अक्ष के ऊपर वाला नीचे वाला पूरा निकालना है।
लिमिट लगाइए एक से लेके चार तक और अंडर रूट टू एक्स का क्या कर दीजिए, समाकलन कर दीजिए। तो अंडर रूट टू एक्स का समाकलन कर देंगे तो क्या आ जाएगा बाहर, टू रूट टू बाहर आ जाएगा और क्या हो गया यहाँ पर भाई रूट एक्स, रूट एक्स मतलब एक्स की पावर थ्री बाई टू और नीचे हो जाएगा थ्री बाई टू, तो पलटी मार के टू ऊपर और थ्री नीचे, तो ये हो गया कितना फोर टू टू जा four root two upon three और एक्स की पावर थ्री बाई टू में ऊपर हो जाएगा चार की पावर थ्री बाई टू, चार की पावर थ्री बाई टू यानी फोर रूट फोर यानी आठ और माइनस कितना एक, तो आठ में से एक गए सात, सात चौके अट्ठाईस root two by three answer. Answer इसका कितना होगा अट्ठाईस रूट टू बाई थ्री। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ बताने को है ही नहीं है, ये सभी लोग से बन जाता है। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि कोई आपके पास पैराबोला है y square equal to four a x, okay, y equal to four a x, आपको बताना है कि इसकी जो लेटस रेक्टम है वो इसके साथ कितना क्षेत्रफल बनाएगी। लेटस रेक्टम जो होती है कहाँ से जाती है, लाइन जो होता है x इक्वल टू ए, ये कितना क्षेत्रफल बनाएगी, ठीक है ना। तो आप इसको कर भी सकते हैं। देखिए y square equal to four x है तो y इक्वल टू कितना हो जाएगा टू रूट ए और यहाँ पे कितना आ जाएगा रूट एक्स, और इसका शॉर्ट ट्रिक भी हम आपको बता देंगे अभी। तो इसका इंटीग्रेशन कर देंगे देखिए, तो वाई डी एक्स यानी कि हो जाएगा लिमिट कितना जीरो से लेकर के ए और टू रूट ए तो बाहर हो गया, ये हो गया कितना एक्स हो गया, एक्स, एक्स का रूट मतलब एक्स की पावर वन बाई टू और डी एक्स, तो टू रूट ए बाहर हो गया। अब चलो इसको करते हैं, तो एक्स की power two by three, one by two plus one यानी कितना थ्री बाई टू, तो एक्स की पावर थ्री बाई टू और यहाँ क्या है टू है और ये पलटी मार करके टू अपॉन थ्री और लिमिट लगा दो जीरो से लेके ए, तो कितना हो जाएगा टू टू जा four root a upon three और यहाँ क्या हो जाएगा ए का पावर थ्री बाई टू यानी ए रूट ए, ठीक, ए रूट ए। चलिए तो अब एक मिनट भाई साहब, हाँ ठीक है। अब देखिए ये हो गया है और ये टोटल एरिया हमको क्या करना है, इसको डबल करना है। टोटल एरिया हमको क्या करना है, इसको डबल करना है। तो आंसर कितना आ जाएगा टू फोर जा एट, ए इंटू ए कितना हो गया ए स्क्वायर अपॉन कितना three, a square upon three. तो आंसर कितना आ गया इसका eight by three a square. तो इतना समय आप मत लगाइए, इसका डायरेक्टली आप शॉर्ट ट्रिक नोट कर लीजिए। इसका शॉर्ट रिजल्ट है कि अगर आपके पास कोई पैराबोला है y square equal to four a x, Okay, y square equal to four x है और इसका आपको x इक्वल टू ए के साथ यानी इसकी नाभिलंब लेटस रेक्टम के साथ आपको एरिया चाहिए है इसका, तो इसका डायरेक्टली आंसर होता है eight A square by three. Okay, इसका डायरेक्ट आंसर होता है eight A square by three, eight by three A square कहिए या eight A square by three कहिए, बात बराबर है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन आया है टीजीटी 2010 में। क्या क्वेश्चन आया है? The area of the outer curve surface of the figure constructed by rotation of the line passing through and in between zero comma zero and B comma A. लो भाई साहब, ये आपके पास में एक डायग्राम बना हुआ है, एक लाइन जो है ये जा रही है जीरो कॉमा जीरो से लेके ये जो लाइन है इसका एक्स कोऑर्डिनेट है बी और वाई कोऑर्डिनेट है ए। अब कह रहा है कि अगर इस लाइन को रोटेट कर दिया गया है, ठीक है ना, क्वेश्चन पढ़ता हूँ। The area of the outer curve of the outer curved surface of the figure constructed by the rotation of the line passing through in between zero comma zero and B comma A. ठीक है भाई साहब, इससे बनने वाले इसका एरिया कितना होगा? तो देखो भाई, यदि इस लाइन को आप जो है पूरे तरीके से 360 डिग्री में रोटेट करोगे तो ये क्या बनाएगा, ये आपके पास में एक कोन बनाएगा, शंकु बनाएगा। तो मेरे ख्याल से इस शंकु का एरिया इन लोगों ने पूछा होगा, इस शंकु का एरिया इन लोगों ने पूछा होगा। तो अपने पास देखो जी क्या है, अपने पास ये वाली चीज़ जो है, ये वाली चीज़ कितनी है, ये वाली चीज़ है ए और ये वाली चीज़ कितनी है बी। तो ये जो चीज़ बन जाएगी इसकी स्लांट हाइट हो जाएगी, स्लांट हाइट कितनी हो जाएगी, under root A square plus B square, ठीक ना। अब हमारे पास शंकु का एरिया जो होता है, शंकु का एरिया होता है pi R L, pi R into L. तो पाई रेडियस कितनी है इसकी ए इंटू एल कितना है under root A square plus B square. तो बनने वाले जो शंकु का एरिया होगा वो कितना हो जाएगा, एक मिनट जी, पाई आर एल। हाँ, तो शंकु का एरिया जो हो जाएगा अपने पास में कितना हो जाएगा, pi A under root A square plus B square, B comma A. ओ हो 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 हो, देखिए यहाँ पे छोटी सी मिस्टेक हुई है, ये गलती जानबूझ करके कराई जा रही क्वेश्चन के द्वारा कि हम लोग गलती करें। देखिए जो निर्देशांक है वो बी कॉमा ए है, मतलब एक्स निर्देशांक बी है, मतलब यहाँ तक की जो दूरी होगी वो बी होगी और ये क्या होगी, ए होगी। तो हमको तो त्रिज्या चाहिए है ना, तो pi B under root A square plus B square. बहुत चौकन्ना रहने की ज़रूरत है भाई साहब। Pi B under root A square plus B square, this is the answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या था एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूँ। The area of the outer curve surface of the line, sorry of the figure constructed by rotation of a line passing through and between point zero zero and B comma A around y axis. Y axis के परतः घुमाने पर ये जो लाइन जिस एरिया का निर्माण करेगी आपको उस एरिया की वैल्यू बतानी थी, तो ये हमने इस एरिया की वैल्यू आपको बता दी है। चलिए अगला सवाल करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन 2004 टीजीटी में आया हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है the slope of the tangent of the curve y is equals to, देखिए जो आपको टेंजेंट दिया गया है, टेंजेंट का स्लोप दिया गया है और टेंजेंट का स्लोप किस कर्व का दिया गया, इस कर्व का दिया गया है। Okay, the slope of the tangent of the curve, curve क्या है, y is equal to zero to x की power four d t upon one plus t square. ये लीजिए जी, आपको कह रहा है at the point, at the point x equal to one, ये लीजिए। तो आपसे कह रहा है कि x इक्वल टू वन पे इस कर्व पर जो टेंजेंट आ रही है उसका स्लोप बताओ। भाई टेंजेंट का स्लोप किससे निकालते हैं, डी बाई डी एक्स से। तो हमको क्या निकालना पड़ेगा, डी बाई डी एक्स लगाना पड़ेगा इसका। तो d by d x of zero से लेके एक्स की पावर फोर, ओके, फंक्शन क्या है, one upon one plus t square और डी टी, मतलब इसमें क्या लगेगा, न्यूटन लेबनीज रूल लगेगा। ओके, न्यूटन लेबनीज रूल लगेगा क्योंकि इंटीग्रेशन का डिफरेंशिएशन इन्वॉल्व है, ठीक है ना। तो न्यूटन लेबनीज रूल लगाने के लिए देखो क्या होता है, न्यूटन लेबनीज रूल कहता है कि पहले x यहाँ पे पुट कर दो, तो कंस यहाँ पे क्या हो जाएगा अपने पास, न्यूटन लेबनीज रूल आप जानते होंगे, आई होप मैं वो सोच के बता रहा हूँ। तो सबसे पहले अपर लिमिट को यहाँ करो और अपर लिमिट का डिफरेंशिएशन, मतलब एफ अपर लिमिट क्या हो जाएगी अपने पास हो जाएगी one upon one plus x, x की पावर फोर पुट कर दोगे तो वन अपॉन एक्स की पावर एट और एक्स की पावर फोर का डिफरेंशिएशन यानी कितना हो जाएगा फोर एक्स क्यूब, ये हो गया upper limit. Minus lower limit put करो और लोअर लिमिट का डिफरेंशिएशन, तो लोअर लिमिट पुट करने पर वन अपॉन वन तो मतलब वन ही आएगा भाई साहब, वन प्लस जीरो कर दिया, और लोअर लिमिट का डिफरेंशिएशन कितना होता है जीरो, मतलब कुल मिला के हमारे पास आ चुका है जो फंक्शन आ चुका है, जो डी बाई डी एक्स आ चुका है, d by d x equal to हो चुका है four x cube upon one plus x की पावर एट। हमें स्लोप किस पर चाहिए है, एक्स इक्वल टू वन पर, तो d by d x x equal to one put कर दीजिए, कितना आएगा four into one upon one plus one की पावर एट, मतलब फोर वन या फोर और वन कितना हुआ नाइन, तो आंसर कितना हो जाएगा भाई, अरे नाइन क्यों कर दिया भाई साहब, वन की पावर एट वन होगा ना, तो फोर अपॉन टू, तो आंसर कितना हो जाएगा टू, तो इसका आंसर कितना होगा टू। तो ये न्यूटन लेबनीज रूल का एक छोटा सा एप्लीकेशन जो कि पीजीटी 2004 में आया हुआ था, ये भी बढ़िया है। तो अब आज हम लोग को जो थोड़े से नए फार्मूले मिले हैं वो क्या मिले हैं कि एक तो वॉल्यूम का फार्मूला मिल गया हमको कि वॉल्यूम किस तरीके से निकालते हैं, न्यूटन लेबनीज रूल तो आपको पता होगा ही, कोई नई बात है नहीं इसमें, ठीक है ना। और देखते हैं कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें जो अलग-अलग हैं। ओके, तो देखिए क्या नई बात है, अब अपन शुरू, शुरू कर रहे हैं, थोड़े से कुछ कंसेप्ट अपन टच करेंगे pair of straight line. Okay, तो हेडिंग बना लीजिए पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन। चलिए, तो क-, हमारे जो दर्शक हैं उनकी रिक्वायरमेंट है कि भाई इस क्लास को, इस चैप्टर को अपन कल स्टार्ट करें, तो कल हम जो है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आज के लिए क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।